Hello everyone, good morning and जय हिंद। मैं विवेक आप सभी का स्वागत करता हूं Exampur Defence Warrior YouTube channel पे। तो कैसे आप सभी लोग? जबरदस्त। जल्दी से आज इवेंट को ज्यादा ज्यादा शेयर कर दीजिए। आप लोगों के लिए बहुत ही जबरदस्त प्लानिंग के साथ mission 1000 selection series start कर चुके हैं हम सभी लोग, जिसका डिस्क्रिप्शन, जिसके बारे में मैथ का कैसे चलेगा, क्या है प्लानिंग, क्या है अंतर रेगुलर क्लास से, क्या क्या नई चीजें आपको हम देने वाले हैं और आपके मंजिल तक पहुंचने में और क्या क्या नया कदम उठाने वाले हैं, इन सब के बारे में बात करने वाला इस इवेंट में। लेकिन इस इवेंट की खासियत क्या है, पहले आप इसको शेयर करिए फिर बताते हैं। इस इवेंट को ज्यादा ज्यादा शेयर करिए, जितना ज्यादा आप कर सकते हैं, आपको आज मजा आ जाएगा, सच बता रहे हैं। आप लोगों से कल हम लोगों ने प्रॉमिस किया था कि एक हजार सिलेक्शन होगा इस साल के अंदर, और कोशिश रहेगी इस महीने के अंदर जितने एग्जाम हो रहे हैं पूरा Exampur मिलाया जाएगा कि भैया मार्च में जितने एग्जाम हो रहे हैं इसमें एक हजार का रिटर्न होना चाहिए, और 2022 खत्म होते होते डिफेंस से एक हजार होगा। पूरे डिफेंस की बात कर रहे हैं, एक हजार सिलेक्शन जाएगा। लेकिन उसके लिए क्या करना पड़ेगा, खून पसीना एक करना पड़ेगा। अगर है हिम्मत तो ही आगे आना, साथ आना। आप लोगों को हिस्ट्री पता होगी, मूवी देखा होगा, स्टोरी सुना होगा, किसका, 300 सोल्जर्स, नाम सुने हैं? नहीं सुने तो पढ़ लेना आज टाइम निकाल के। 300 सैनिक सिर्फ 10,000 सैनिक से भिड़ गए थे अपने जज्बे के बल पे, अपने जोश के बल पे और अपने देश प्रेम को लेके। यही देश प्रेम आपको आज दिखाना है, अपने देशभक्ति के अंदर की आग को जगाना है, रिटर्न निकालना है किसी कीमत पे, क्योंकि आपकी जरूरत है सरहद पे, आपकी जरूरत है हिंदुस्तान को। बच्चा, आप अपने जो पैशन को लेके बैठे हैं, आप देशभक्ति की भावना लेके बैठे हैं, आप मन बना चुके हैं कि आपको जाना है डिफेंस में, तो ये करके दिखाना है और इसी महीने करके दिखाएंगे। 300 सैनिक, स्पार्टन्स मूवी सुने होंगे आप सभी लोग, 300 स्पार्टन्स पूरे प-, इनके किसके, पर्सिया के, उसे पेरिस बोलते थे, पर्सिया बोलते थे, वहां के 10,000 सैनिक थे, उनसे लड़े थे। 300 स्पार्टन जो कि ग्रीक के थे, ग्रीक की तरफ से लड़ाई के थे। स्टोरी पढ़ लेना एक बार, एक बार स्टोरी पढ़ लेना, एक बार जल्दी से इवेंट को शेयर करिए। ऐसे मजा नहीं आ रहा है, ऐसे मजा नहीं आ रहा, सच बता रहे हैं। एक बार जल्दी से सेंड करिए, शेयर करिए इवेंट को। पर्सिया को हरा दिया तो भाई साहब 300 मिलके। आगे सुनिए, अभी मोटिवेशन नहीं आया, अभी जोश नहीं आया क्या? आइए दूसरा जोश दिखाते हैं। और सच्चाई ये रतन टाटा जी बोले थे, क्या बोले थे? विकल्प मिलेंगे बहुत मार्ग भटकने के लिए, विकल्प मिलेंगे बहुत मार्ग भटकने के लिए, मगर संकल्प एक ही काफी है मंजिल तक पहुंचने के लिए। और ये सच्चाई होता है, जब आप संकल्प लेते हो तभी मंजिल तक पहुंच सकते हो। आप एक रास्ते पे चलते चलते मंजिल तक नहीं पहुंच सकते, क्योंकि बहुत सारे रास्ते मिलेंगे, आप कभी इधर जाओगे कभी उधर जाओगे। जब आपके सामने मंजिल होगा, अगर रास्ता भी नहीं होगा तो रास्ता बना सकते हो। तो हमेशा याद रखना, एक संकल्प चाहिए होता है, एक एम चाहिए होता है, एक टारगेट चाहिए होता है आप लोगों को कोई भी चीज लाइफ में अचीव करने के लिए। तो जल्दी से इवेंट को शेयर करिए। अब बात करते हैं आप लोगों से, एक बार जल्दी से शेयर कर दीजिए, ज्यादा से ज्यादा जितना कर सकते हैं। दो मिनट और लूंगा, दो मिनट के बाद आपको टाइम टेबल रिवील करूंगा, मैथमेटिक्स का क्या प्लानिंग हो सकता है, पूरा आपका कोस्ट गार्ड का क्या प्लानिंग है, एयरफोर्स नेवी वाले बच्चों की क्या प्लानिंग है, सारा डिटेल में बात करेंगे इस सेशन में। देखेंगे राह संघर्ष की जो चलता है वो ही संसार को बदलता है। एक एक कण में सच्चाई है, एक एक लाइन में सच्चाई है। राह संघर्ष की जो चलता है वो ही संसार को बदलता है। जिसने रातों से संग जीती है, सुबह सूर्य बनकर वही चमकता है। सूरज हमेशा रात के बाद ही निकलता है, सूरज दिन के बाद नहीं निकलता है, हमेशा सूरज रात के बाद निकलता है। जब अंधेरा होता है तभी आपका उजाला होता है उसके बाद। तो याद रखना बेटा, जितना आप हार माने हो अभी तक, आप जितना हारे हो, अब वक्त आ गया जीतने का, अब वक्त आ गया है दोबारा मुड़ के देखने का नहीं। चलिए रिवील करते हैं मैथमेटिक्स का इस महीने का टाइम टेबल क्या रहेगा। इस महीने का टाइम टेबल आपका रहेगा, डेट वाइज बता दिया हूं, किसी भी डेट को अगर मिसमैच हो गया तो फिर बता देना। सात मार्च को कराने वाला हूं मैं आपको कॉम्प्लेक्स नंबर। और सर अलग क्या होगा, ये तो करवा ही रहे थे आप, अलग क्या होगा बेटा, क्लास में आना, क्लास में आना, तरीका देखोगे मैथमेटिक्स पढ़ने का, बिल्कुल नया तरीका। दो दिन आपका कॉम्प्लेक्स नंबर लूंगा और दो दिन में सारे टॉपिक कवर कराऊंगा क्वेश्चन के साथ, बिल्कुल मेहनत करके पसीना खून एक करके पीपीटी बनाऊंगा, बहुत ही शानदार वाली। आपको एक मान लो कि आपके काम को और आसान कर दिया हूं, अगर आप बिना पेन कॉपी के भी बैठोगे ना आपको समझ में आएगा। इतना आसान कर दिया हूं कि आपको पेन भी नहीं उठवाऊंगा और पूरा चैप्टर खत्म करके दिखाएंगे। सुबह सात मार्च को आपका कॉम्प्लेक्स नंबर, आठ मार्च को आपका कॉम्प्लेक्स नंबर। टाइमिंग क्या है? सुबह सात बजे। कितने बजे? सुबह सात बजे, सात एम पे आपका क्लास होगा ये। नौ मार्च को आपको कराऊंगा सीक्वेंस सीरीज, अनुक्रम एवं श्रेणी। दस मार्च को आपको कराऊंगा मैट्रिक्स, ग्यारह मार्च को मैट्रिक्स, फिर क्या चौदह मार्च, चौदह मार्च को डिटरमिनेंट। सर बात समझ में नहीं आई, ग्यारह मार्च को मैट्रिक्स समझ में आ गया, बारह तेरह को क्या करेंगे हम, बैठेंगे रेस्ट करेंगे? नहीं बेटा, बारह तेरह का भी जुगाड़ लगा रखा हूं यहाँ पे। mock test, mock test होगा बारह और तेरह को। हर एक चीज प्लानिंग है, हर एक दिन का, हर एक सेकंड का यूटिलाइजेशन आपको दिखाऊंगा। चलिए आपका क्या हो जाएगा, तेरह तक, ग्यारह तक मैट्रिक्स हो गया, चौदह तारीख को आपको डिटर्मिनेंट कराऊंगा, पंद्रह तारीख को परमुटेशन कॉम्बिनेशन, सोलह सत्रह। ऐसा कुछ नहीं किया हो कि परमुटेशन कॉम्बिनेशन एक ही दिन में बोल दिया भैया खत्म हो गया। समझाऊंगा, अच्छे से पढ़ाऊंगा, कंटेंट का लेवल लेके चलूंगा। इसलिए आपसे मैंने तीन दिन मांगा है, इसीलिए मैंने आपसे तीन दिन मांगा है कि बेटा एक भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं अब की बार, अब की बार मौका नहीं जाने देना है। बात करेंगे फिर आपका अठारह तारीख से प्रोबेबिलिटी, इक्कीस तारीख को प्रोबेबिलिटी और आपका बाईस तारीख को प्रोबेबिलिटी। प्रोबेबिलिटी सिर्फ इतना नहीं होता जितना आप जानते हो कि भैया चाहत अपॉन में टोटल लगा दिए प्रोबेबिलिटी आ गया। कंडीशनल प्रोबेबिलिटी, टोटल प्रोबेबिलिटी, जितने सारे टाइप के प्रोबेबिलिटी होते हैं सबके क्वेश्चन कराएंगे। और हर शिफ्ट में एक क्वेश्चन से दो क्वेश्चन फिक्स है कि नहीं है? हाँ या ना? हर शिफ्ट में एक से दो क्वेश्चन फिक्स है कि नहीं है?
बिल्कुल है। एक क्वेश्चन इसका फिक्स है कि नहीं? एक क्वेश्चन इसका फिक्स है, एक क्वेश्चन इसका फिक्स है, इसका एक है, एक इसका है। कितने क्वेश्चन हो गए? दो दो, चार, दो, छह, सात। आगे आ जाइए, आठ, नौ, दस, ग्यारह। आपके ग्यारह क्वेश्चन, ग्यारह नंबर हंड्रेड परसेंट है बेटा। अगर 25 नंबर में से 11 नंबर मैं आपको यहां पे सामने दिखा रहा हूं, इसका मतलब क्या आपका सिलेक्शन तो मैंने करवा ही दिया। अरे 10 नंबर पासिंग है भैया, 10 नंबर पासिंग पर है, 11 तो आपको ऐसे ही करवा दिया मैं, और बाकी क्या होगा, टॉपर बनाया जाएगा, टॉपर बनाया जाएगा। पुरानी क्लासेस भी देख लेना टाइम निकाल के। आगे सुन लो बात, आगे सुन लो। 23 तारीख को बाइनोमियल थ्योरम, 24 तारीख को बाइनोमियल थ्योरम, 25 तारीख को ट्रिग्नोमेट्री, 26 तारीख को ट्रिग्नोमेट्री, 27 को, 28 को ट्रिग्नोमेट्री, 29 को इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री, 30 को प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रायंगल और 31 को क्या स्टैटिस्टिक। अगर बीच में कोस्ट गार्ड का एग्जाम आ जाता है, सुनेंगे, अगर बीच में कोस्ट गार्ड का एग्जाम आ जाता है तो ये पूरे टाइम टेबल क्या होंगे, थोड़े से चेंज होके ये मैराथन में बदल जाएंगे। पूरा सिलेबस आपको करवाऊंगा, ये पहले वादा किया था आपसे कि YouTube पे पूरा सिलेबस कराऊंगा किसी कीमत पे। आपके सामने पूरी प्लानिंग आ गई। इससे जो भी सब्जेक्ट बचा है, जो भी चैप्टर बचा है, इन सभी चैप्टर की क्लासेस मैं ऑलरेडी पहले करा चुका हूं। जो बच्चे रेगुलर हैं उनको तो बहुत मजा आने वाला है, और जो बच्चे पहली बार आ रहे हैं उनके लिए क्या है, उनके लिए बेटा ये रहेगा कि ये क्लासेस सीक्वेंस में देख लो, बाकी क्लासेस की मैराथन लेकर आऊंगा, बाकी क्लासेस की मैराथन लेकर आऊंगा एक्स्ट्रा टाइम में, उसका टेंशन मत लेना। ये चैप्टर आपके होंगे, बाकी आपकी और भी चैप्टर की मैराथन करवाऊंगा। तो आपका कंप्लीट पैकेज देख लीजिए। इस महीने का प्लानिंग ये रहा, ये ये चैप्टर एक्सप्लेनेशन के साथ, इसीलिए तीन तीन क्लास लिया हूं, समझा समझा के बच्चों को आगे बढ़ाना है, एक दो दिन में नहीं खत्म करना है। आगे बात करते कोस्ट गार्ड का, अगर कसम खा ही लिए हैं कि कोस्ट गार्ड में अब की बार बच्चों को भेजना है तो उनके लिए मेहनत भी करनी है, उनको साथ में करवाना भी है। 12-13 मार्च दो दो दिन कोस्ट गार्ड का mock test, 19-20 mock test, 26-27 mock test, 4 6 6 mock test आपको यही दिख गए। ये तो वो है जो प्लान्ड है, ये क्या है, ये प्लान्ड mock test है बेटा, ये प्लान्ड है। सर सिर्फ मैथ का होगा क्या? ये कंबाइंड mock test है, कंप्लीट फुल mock test है आपका। सेक्शन 1 सेक्शन 2 दोनों, जीडी और डीबी दोनों की बात कर रहा हूं, डीबी और जीडी दोनों की बात कर रहा हूं। सारे सब्जेक्ट है इसमें, math, physics, English, GK, GS, आपका रीजनिंग, अरिथमेटिक, मैथ, जितने आते हैं सारे के सारे चैप्टर इसके अंदर इंक्लूड रहेंगे, सभी सब्जेक्ट इंक्लूड रहेंगे। कंप्लीट mock test होगा चार, चार कंप्लीट। बाकी ये तो प्लान्ड है, ये तो 100% है। डेट लिख लेना अपने कॉपी में कि 12 तारीख को mock test आ रहा है Exampur Defence Warrior पे, किसी कीमत पे। 13 तारीख को mock test आ रहा है, स्क्रीनशॉट ले लेना। बाकी अनप्लान्ड यानी कि आपके स्पेशल डिमांड पे अलग mock test लगेंगे, आपके स्पेशल डिमांड पे अलग mock test लगेंगे। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये है आपका mock test का प्लान और साथ ही साथ ये रहा आपका रेगुलर क्लास का चैप्टर वाइज प्लान। इन सभी का स्क्रीनशॉट एक बार जल्दी से ले लीजिए आप सभी लोग, ताकि आपको दिक्कत ना हो। इन चैप्टर को इन इन दिन टिक लगाना है और मैं गारंटी देता हूं जिस दिन जो चैप्टर खत्म हो गया अगले दिन कोई भी किताब उठा के क्वेश्चन लगा लेना, एक भी फंस जाए तो फिर कहना, अगले दिन क्लास में होता ना अगर एक भी फंस जाए तो। लेकिन इन क्लासेस को प्रॉपर तरीके से देखेंगे, इन क्लासेस को प्रॉपर तरीके से देखेंगे। कंप्लीट सिलेबस एक बार ले लेंगे। कंप्लीट सिलेबस क्या क्या आपका, कंप्लीट सिलेबस कंप्लीट सब्जेक्ट के साथ। तो बेटा आपका पांच बजे चलता है करंट अफेयर, पांच बजे करंट अफेयर, छह बजे वोकैब, छह बजे वोकैब चलता है, सात बजे ये वाला जो बताया हूं मैथ चलेगा, उसके बाद आठ बजे आपका इंग्लिश ग्रामर चलेगा, नौ बजे आपका फिजिक्स चलेगा, दस बजे आपका जीके जीएस चलेगा, ग्यारह बजे आपका एरिथमेटिक मैथ चलेगा और बारह बजे आपका क्या चलेगा, रीजनिंग। टाइम टेबल याद रहना चाहिए। एक बजे तक डेली मेहनत कराएंगे, Monday to Friday, Saturday Sunday क्या होगा, mock test होगा आपका रेगुलर बेसिस पे। यह है इस महीने का प्लान, इस महीने का प्लान यह है प्लान्ड आपका टाइम टेबल। अनप्लान्ड तो इसमें ऐड होता रहेगा। और आपको तो पता है भैया, अगर हम बोलते एक घंटे की क्लास है तो कितनी जाएगी, दो घंटे लेते हैं। अगर बोलते बच्चों को थोड़ा सा मेहनत कराएंगे, डबल मेहनत करवाते हैं। अगर एक बच्चे की सिलेक्शन की गारंटी लेते हैं तो दो की करवा के दिखाते हैं, कम नहीं किया आज तक। तो यही रहेगा आपका प्लान इस महीने का। मार्च में किसी कीमत पे एक भी क्लास मत छोड़ना, इस बात का दावा करो आप सभी लोग, एक भी क्लास नहीं छोड़ोगे। और इस बात का हम वादा करते हैं आपसे कि हर एक क्लास में जान फूंक देंगे, हर एक क्लास को आपको वैल्यूएबल बना देंगे, आपके दिमाग में, आपके जिगर में, हर जगह हर एक कंटेंट को, हर एक क्वेश्चन को बैठा देंगे, ताकि एग्जाम में बैठो तो टिक लगा के आओ, ज्यादा परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो कैसा लगा ये इवेंट आप लोगों को, एक बार जल्दी से कमेंट कर दीजिए। देखो बेटा, ज्यादा कमेंट नहीं पढ़ पाता हूं मैं, ज्यादा कमेंट नहीं पढ़ पाता हूं, क्योंकि मेरा टारगेट होता है कि जिस चीज के लिए आए कम से कम अपने बच्चों को वो क्लियर कट कर दें। तो कमेंट इंपॉर्टेंट है कि कंटेंट? कंटेंट इंपॉर्टेंट है। जल्दी से एक बार बता दीजिए, मजा आया? कितने लोगों को अच्छा लगा? कितने लोगों को लगा कि भैया आपकी बार तो एक हजार सच में पार कर दिया इन लोगों ने? कितने लोगों को लग गया कि भैया आप लोगों ने जो बोला था एक हजार वो तो सच में पार कर दोगे अब की बार? और गारंटी देते बेटा कि दो हज़ार तेईस में ना एक भी बच्चा यहां से फॉर्म भरने लायक नहीं रहेगा, सभी के सभी सेलेक्टेड होंगे कहीं ना कहीं। एक साल का सिर्फ मौका मांगे हैं कि दो हज़ार बाईस हमें दे दो, दो हज़ार बाईस आप सभी लोग अपना दे दो। भटकने के लिए बहुत जगह मिलेंगे, लेकिन भटकना नहीं है। यही सबसे बड़ा आपका सबसे पहला कदम होता है, सही कदम जिसको बोले कि सही जगह चुनना, सही रास्ता चुनना। वरना चलने के लिए राहों पे बहुत लोग होते हैं, सही राह पे चलने वाले बहुत कम लोग होते हैं, और जो सही राह पे चलते वही मंजिल पाते हैं। तो बेटा YouTube पे भटकाव बहुत है, आपको सबसे बच के रहना है, सबसे साइड में निकलना है और Exampur Defence Warrior की सारी क्लासेस देखनी बेटा। सिर्फ और सिर्फ कितने दिन मांगे हैं?
2022, 2022 हमें दे दो, 2023 में एक भी नोटिफिकेशन देखने लायक नहीं बैठोगे कि भैया ये फॉर्म आ गया, ये फॉर्म आ गया, इतने वैकेंसी आ गई, ये एज लिमिट है, कुछ भी नहीं। अब की बार आपको वर्दी पहना के छोड़ेंगे यहां से। 2023 में आपका दोस्त, आपका छोटा भाई, आपके रिश्तेदार आएंगे यहां पढ़ने, आप नहीं आओगे, इस बात की गारंटी देते हैं। और अगर आपको लगता हो कि है दम इस बात पे, तो एक बार कमेंट जरूर करिए कि जी सर मजा आ गया, मजा आ गया क्या इस इवेंट के बाद, मजा आ गया। और कितने लोग कल से सुबह 7 बजे दिखेंगे, कल सुबह 7 बजे कितने लोग दिखेंगे, एक बार जल्दी से कमेंट करिए। और 7 बजे क्यों, 5 बजे करंट अफेयर में दिखने चाहिए। 5 बजे करंट अफेयर में नींद आती है क्या मेरा भाई? नींद आती है। नींद जिसको आ गई वो सब कुछ खो दिया। नींद नहीं आनी चाहिए। सैनिक सरहद पे खड़े हैं, वो सोते नहीं है, तभी हम यहां सुकून से रहते हैं। बेटा तुम आज नींद त्यागोगे तो कल हम और सुकून से जिएंगे, क्योंकि सरहद पे आप जाओगे। तो जल्दी से एक बार बता दीजिए, सभी लोग आएंगे कल 5 बजे, 6 बजे वो कैब, 7 बजे मैथ, 8 बजे आपका क्या होगा, ग्रामर होगा, 9 बजे फिजिक्स, 10 बजे स्टैटिक जीके, 11 बजे अरिथमेटिक मैथ और 12 बजे रीजनिंग। मिलते हैं आप सभी से कल सुबह 7 बजे इसी जोश के साथ, इसी जुनून के साथ। आप अपना ख्याल रखेंगे, अपने घर वालों का ख्याल रखेंगे, हंसते रहेंगे, मुस्कुराते रहेंगे। जय हिंद, जय भारत।